है समर्पित प्रभू मेरा जीवन तुझे तेरे चर्णों में इसको रखू है समर्पित प्रभू मेरा जीवन तुझे तेरे चर्णों में इसको रखू अपनी सेवा करा अपनी राह पे चला अपनी आत्मा की अगवाई दे अपनी सेवा करा अपनी राह पे चला अपनी आत्मा की अगवाई दे की अब सुन ज़ेखे सुपसंदेश मोरी बोई अब प्रफुकरदास वर्गिस की सजास से वजन से वाटा जाएगा परमेश्टर की बेगविले नाम की महिमा करता हूँ, एक बार और सबसनेस कारिकर में हम सब को स्वाध करते हैं, आईए आज का बचार की लिए हम निगा लेंगे पहला योहना की पत्री, दूसरे अध्याय की, नो से गैर भी आये तक हम पहले पढ़ेंगे, जो कोई यह कहता ह है कि मैं जोदी में हूँ, और अपने बाई से वहर रखता है, वगर अब तक अंदगार भी में है, जो कोई अपने बाई से प्रेम रखता है, वगर जोदी में रहता है, और टॉकर नहीं का सकता, पर जो कोई अपने बाई से वहर रखता है, वगर अंदगार में है, और अं जानदाय की कहां जाता है क्योंगि अंदगार ने उसकी आंगों अंदी कर दी है प्रव के नाव की महिमा हो हम पी चले कुछे समय से योगना की पहली पत्री में से कुछे बातों को लेकर मेडिटेशन करते हैं मुझे विशा जिए कि सुनने वाला सबके जीवन में आशिषय पाएंगे हैategी कि सुनने वालां की जीवन में परमेश्व का आशिष और अनिगरा मिले यहां दक इस वज़न बोलने के लिए परमेश्व मैं सामर्द दिया इसके लिए मैं प्रभू को बहले देने वाद देना चाहता हूँ और जम इसे आईदों के अंदर में से कुछ बात मैं आपके बताना चाहता हूँ इससे पहले एक और आईद मैं बढ़ना चाहता हूँ योग नाकी सुसमाजार की आटो अध्याय की बारेवी आएट येश्व ने फिर लोहों से कहा जगत की जोधी में हूँ जो मेरे पीचे हो लेगा वेगा अंदर में ना चलेगा परंदो जीवन की जोधी पाएगा प्रव की नाम की महिमा हो इदर हम देखते हैं कि प्रव येश्व मसी जोधी होकर जगत की जोधी होकर इस अंसार में आया क्यों आया? अंदगार में से लोगों को निकालने के लिए ये जोदी बेंगर आया ये जोदी सोयम बोला मैं जगत की जोदी हूँ क्योंकि अम बाईब के अंदर हम पढ़ता है कि जगत जोग है अंदगार में रहते है अंदगार का मतलब क्या होता है? अंदगार का अधिगारी जो है जो सेतान होते है सेतान की अंदगार की सामर्त से परमेश्टर की और लोगों को ले जाने के लिए एक जोदी बनकर प्रभी येश्मस्वी इस अंसार में पैदा गुआ दा इसलिए जो कोई येश मस्वी को जान दे है वो जोधी में चलते है या मतलब उनका जीवन के अंदर जो परमेश्वर का जोधी आते है उस जोधी में चलने के लिए येश मस्वी संसार में आया था क्योंकि सारे अंदगार को मिटाना लोग पाप करते हुए परमेश्वर के महीमा से रहीद हो गया उस महीमा से लोगों को बचा कर परमेश्वर की और ले जाने के लिए एक मार्गनर देशन देने के लिए प्रविश मसी इस अंसार में आया दा और हम यहना की पत्री पहला पत्री दूसरा द्या है नो से जारवी तक जब हम बढ़ता है तो हम दो प्रवार की लोगों को हम देखते हैं एक तो जो है जो जोदी में चलने वाला लोग दूसरी जो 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 लोग है जो अंदगार में चलने वाला लोग जो जोदी में चलते हैं, उन लोगों का प्रतेगदा एगाम देखते हैं, वो अपनी बाहियों को प्रहिम करते हैं, अपनी बाहिय कोण है, जो जोदी में चलते हैं, जो ये शमसी का जोदी में चलने वाला हर एक लोगों को परमेशर के समुग में बाहिय है, बाहिय बाहिय है क्योंकि एक जो जोदी में एक ही जोदी के जोदी में चलते हैं एक ही विक्ति के जो रोशनी में प्रगाश में जो लोग चलते हैं उनको बाईयां काते हैं और हम देखते हैं कि एक दूसरों को जरूर वोग फ्रेम करते हैं क्योंकि बाईय बाईय से फ्रेम तो करेगा जोदी में चलते हैं जो परमेशर का पुत्र एश्यमसी को को अपनी जोदी बना करके आगए अगवाईय में आगए चलते हैं वह लोग बाईयां बाईयों हैं और तो दूसरी जो विक्ति है, दूसरी परार की जो लोग है, जो अंदगार में चलना चाहते हैं, क्योंकि वो जो लोग अंदगार में चलते हैं, वो आपस में बिढ जाते हैं, आपस में वहर करते हैं, क्योंकि उनके पास कोई भी जोदी नहीं है, सचाई जीवन में नहीं है, प्रमेशर का जो अगवाई जीवन में नहीं है, जो येश मसी के दुवारा उद्धार नहीं पाया और उद्धार जीवन में नहीं है, अंधार के शक्ती के दुवारा अंधार में चलते हैं, और सेतान की बातों बर चलते हैं, आपस में जगड़ा करते हैं, एक दूसरों को ट अंदगार में चर्टा है, वो आपस उनको पदा नहीं है कि हम कहाम जाते हैं, कौन सी दिशा में चलना है, कौन सी, कौन सा रास्ता सही है, कौन सा रास्ता गेलत है, वो लोगों को पदा नहीं है, क्योंकि जो लोग अंदगार में चर्टे हैं, उनके आंगे जो गए, वो नेहीं को मौलम नहीं क्योंकि वह अंदगार उनको ऑगे चला ड़ाती है अंदगार से आंगे बेंद हो गई ए और परमेसर का वजन जीवा करना शुरू करते हैं। वो जोदी में चलना शिरू हो जाता है अंदगार के कोई अधिहार कोई पवर उसको उपर उन वक्ति के उपर हावी नहीं होगी उस वक्ति के उपर शासन नहीं होगी क्योंकि परमेशर यू चाहते है कि परमेशर के लोग सचाई में आए परमेश्टर का परमेश्टर दिकाने वाला जोदी में आए परमेश्टर दिकाने वाला जोदी है प्रू इस मसी और इस मसी को जोदी बनाकर परमेश्टर संगसार में बेजा इसलिए बेजा कि जो अंदगार में चलने वाला लोग जोदी देखे और अंदगार में जो लोग जोदी देखकर फरमेश्वर के और मूड़ दे फरमेश्वर का जीविद बच्छन के और मूड़ दे और फरमेश्वर से मिलने वाला जो धार पाए और यह नभी के पुस्तों के अंदर हम देखते हैं कि हो वा हमार धार और उस धार में चले क्योंकि प्रमेशर अमारा जोदी है जो येश मसीर के दोवारा हमें जोदी में लाया अंदगार से हमको बिचा लिया प्यारे मितरों, इस बज़न के दोवारा हमें प्रमेशर साध़ करे महद्द करे, आने वाला दिनों में एक दूसरों के साथ PRAIM रखते हुए उस जोधि के अगवाई में या जोधि को देखते हुए आगे बड़े और अनेग लोग इस जोधि में आए अनेग लोग परहू में आए परमेश्टर की जीविद बजन के अनुसर चलने की लिए प्रमेश्व में अगवाई करे, मद्द करे, इन बजन के दुआरा प्रमेश्व में अगवाई करे, प्रभ की नाम की महिमा हो